हुआ हुआ है यहां है अरे इसको छोड़े है अरे इसको प्रिंजिबल साहब हो गए प्रफटा क्लास में इतना शोर यह क्लास है है प्रफटा सर जी आप इधर बैठी हुए और बचे क्या कर रहे हैं क्या बात है आपको सर की कोई रिस्पेक्ट का नहीं बता हाँ बच्चों कोन है आपका मोनीटर आप बैठो कोन है आपका मोनीटर खड़ा होजे खड़े होजे मोनीटर यह बच्ची यह तो बहुत काबल बच्ची है बेटा आप बच्चों को नहीं समझा सकती के क्लास रूम में कैसे बैठना है इसमें हमारे बच्चों का कोई कसूर नहीं है फिर किसका कसूर है हमारे सर सुबह सुबह अर क्राम करने वाली जगा क्यों सर जी है ये बच्चे क्या कह रहें ये किदर गया जी ये क्या कह रही है अच्छा जी मोनीटर खड़ी हो जो मैं तो पहले से खड़ी हूँ आपका ध्यान कहा है हमोश ये कैसे बच्चे हैं ये इन लोगों को उस्ताद की कोई रिस्पेक्ट करने बदा मोनीटर इन सब बच्चों को वन बाई वन खड़ा करो और इनका यूनिफॉर्म हेड्रेस वो क्या कहते हैं इसके नाखुन वगरा है ये सारे चेक करो और मुझे ये बताओ सबसे पहले रिजिस्टर निकालो और इनकी अटेंडर्स कम्प्लीड करें और मुझे ये बताएं इद आगई है सर पे और इनकी फीज से पहुंची की नि पहुंची जल्दी से मुझे चेक करो मॉनिटर बान बापा बच्चों को खड़ा करो सफा खड़ी हो जो चलो मुझे अपने हाथ दिखाओ अपने बाल दिखाओ के बाल के बिखरें वें जलो कोई बात देंग लिकिन ये तो आपका यूनिफर्म है इने श्कूल का फिर ये क्यों पहन किया इए तो फिर ये बताओ क्या आपके शूस का हैं सर जी क्या बताओ सर ये कह रही थी कि इसके ममा सो रही है इसलिए यूनिफर्म ने पहन के आई नाखुन तो इसके सही है और बाल भी सही है लेकिन ये शूस ने पहन के आई तो अब आप बताओं किसको क्या सजा दे सजा बात सुनो इससे पूछो इसने टूशन के फीज दिये इसकूल के फीज दिये सफ़ों ये बताओ कि आपने प्जेशन के फीज़ दिये है। स्कूल के फीज़ दिये है। अहट सुरूब। मही मुमा कहा थी जब स्कूल रिजल्ट आप जब को मुमा फीज देंगे। सर जी, ये कहा रही है। जब आप लोग result देंगे फिर यह लोग fees देंगे या यह क्या मसला है सब पेरेंट का यही मसला है जी वो result देंगे तो फिर हम fees देंगे यह क्या बात हुई जब तक फीसे नहीं देंगे हम कैसे अपने टीचर्स को salari देंगे कैसे akumandaid करेंगे स्कूल को आप बताओ, यह ऐसे थोड़ी होता है, तीन तीन बैडे के इनकी फीज पेंड़ी है, क्या करते हैं आप चलो जा बैठो बैठो, अच्छा मेरी बाद सुनो, अट्रेंडर्स पहले लगा लो, बेटा बैठो आप माजरी लगाने लगाँ सब की, सफा, मर्वा, जमजम, अब्दुरुमान, इबराहिम, जमजम, मुसा, आपे, प्रेजेंट, एमद, जैनब, जनेरा, प्रेजेंट, ओके, यह सब बच्छों के अटेंट्स पूरी है, नहीं बसार एक बचा काम है, कौन सा बचा काम है, असुदुला, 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 असुदुला आ गया है, क्या बात है पिटा, आप क्यों देर आ है, आपको पता नहीं, आप स्कूल में हो, यह डिसिप्लेन है, जब दिल चाता आ आ जाते है, और आपका यूनिफॉर्म का है, हाँ पिटा, कि नहीं आई जल्दी से मुझे बताओ जमजम खड़ी हो जो बताओ आपने फीज दी हाँ मेरे फीज दे दी एडवांस में सर इसने इडवांस में फीज दे दी है चलो मर्वा अब आप खड़ी हो जो आपने फीज दी नहीं अब आप खड़ी हो जो यह आपके कप्रों को क्या हुआ है शादी के कपड़े के पहने में सर यह देखें बच्चे कैसे कपड़े पहन के आ रहे हैं और जैनब यह बताओ कि आपने फीज दी है के नहीं वो मेरे बाबा ने बोला था यह स्कूल अच्छा नहीं है रहे हम कोई पान के पत्ते हैं क्यों क्या बात हुई जैनब के पापा ने कहा है कि हमीद के बाद स्कूल चेंज कर देंगे इसलिए वो फीस नहीं दे रहे टीचर होरी तोर पे इसके पापा को बलुआ है और इसका रिजल्ट रोख ले ओके इसको बिठाओ दूसरे बच्चों को पूछो जल्दी जल्दी ऐसे कैसे चलेगा भाई जब चाहे दिल चाहता बच्चे पेरेंट्स उठा लेते हैं यहां पर सब कुछ ठीक चलता है और यह समझ नहीं आती हैं और यह देखें मैंने हासरी का रिजल्ट देखा और उस पर हफते हफते में तीन तीन दिन बच्चे स्कूल नहीं आते यह क्या यह अपना हुलिया देखा है यह स्कूल आए वह हो कि अपनी नालों के घर आए वह हो मैं तो अपने भाई को लेके एमद खड़ा हो तो दो दो भाई पढ़ते एक स्कूल में स्कूल अच्छा है ना इसलिए दोनों आयो मुझे यह बताओ यह सर पर है तुम लोगों ने में बढ़ी है और दूसरे स्कूल को देखो टेब लगाए वे इतने अच्ची पढ़ाई है और यह उन्ने cannot आखरी दिन है आजाते वैसे भी आपकी ना तुबही बेड लग लग गी है और वह भी अच्छी वली यहां वह झालाऊए लगे होंगे स्कूल में तो च्छाते भी नहीं है सच कह रहा हूं और जूट थोड़ी बोर रहा हूं बच्चों को आपका बढ़ाते हैं फीसे आपकी इतनी उची है हम अस्केृ इन आफ जहाथ है जब स्कूल यह अदोर थे कही ड़ाएं पर दूसरे जाते हों तो साथ ही आप लोगोड दी enormous रियाद आ जाता है और कभी कभार यह होता है जब फीजकने के बारी आती हैं, तो हमारा स्कूल ही भुरा लगता है आप लोगों को तीन, तीन ठीन, चार चार दिन स्कूलमें तुम लोग नी आते हैं, शादी तुम लोग नी खतम होती, कभी मामों की, कभी चाचे की, कभी खाला की, कभी पता नहीं कि किन की, कभी हम साय हों की और बातें करते हैं और तुम लोग एक जमीन पे बैठके नहीं पढ़ सकते हैं हम लोगों ने सडकों में बैठके पढ़ा हैं, सडकों की रोशनियों में मुंबतीज लाक है और तुम लोग के पास तो लाइट है यह तर अभी लाइट नहीं लगी तो क्या हुआ पढ़ाई तो की जा सकती है ना पढ़ाई का तो प्राब्लम नहीं है सिर्फ ये तुम लोगों को फीज देने में प्राब्लम आती है इत का देना है सैलरी देनी होती है स्कूल का क्राया देना होता है और तुम लोग बात करते हो तुम लोग उने पढ़ना है तो पढ़ो नही तो तुम लोग फीज दे कर जा सकते हो क्यों बच्चो मुझे बताओ तुम लोगो ने इसका मतलब इसकोल में यूनियन बना ली है हाँ यह हमारी उनियन है बच्चा पार्टी उनियन नहीं पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे और यह क्या करें सर जी आप बता हो मैं कहार हूँ इसकी छुटियं दे देते हैं बच्चो को बाकी बाद में देखें इंके साथ अच्छा अभी देदों जुटियंगे नहीं पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे अब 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 सुनु अने बात सुनू बास सुनों अरे चुप कर टर चुप कर जो एद के बाद सब देखेंगे और आप बास हो और इस उज़ दे दे दें लो और खाल आप परफीर से ठाउम पे दे दिताना अरे फ्रेंड्स मैं मुसा तवी फॉंग वही इस बच्चा पार्टी यूडियन का प्रेजिनेट्स तो फ्रेंड्स हम सब की तरफ से आप सब को इतुगाएं थोड़े से शरारती हैं थोड़े से मासूं हैं लाइफ की सब मुश्किलों के हल हम को मालूम है